नमस्कार, वीकेबी विशेष में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं मीनाक्षी हेडाऊ और आज इस विशेष में हम बात करने वाले हैं महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी की महासचिव नंदाताई पराते से। नंदाताई, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
नंदाताई, कहीं ना कहीं सामाजिक कार्य से आप काफ़ी सालों से जुड़ी हुई हैं, तो इसकी शुरुआत जो है आपके विवाह के पूर्व हुई या फिर उसके बाद हुई?
अ, शादी के बाद हुई है।
शादी, जी।
एक्चुअली अ, मैं मतलब मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ और शादी मेरी 18 साल में हो चुकी थी।
जी जी। हम्म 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 हम्म।
अ, और साहब मतलब अ, उस वक्त तहसीलदार थे।
अच्छा।
तो फिर पर वो सोशल फील्ड में बहुत अट्रैक्टेड है और कैसा था कि वो भले ही ऑफिसर थे, एमपी से एमपीएससी थ्रू वो क्लियर किया उन्होंने और वो तहसीलदार थे, पर सोशल फील्ड मतलब वो पहले कम्युनिस्ट थे और उसके बाद फिर वो नौकरी कर रहे थे, तो नौकरी कर रहे थे पर उनका जो दिमाग था वो थोड़ा सोशल Political इस टाइप का था।
ओके। हम्म हम्म हम्म। ओके ओके। सामाजिक कार्य में, हाँ जी। तो उनका साथ देने के लिए आप सामाजिक कार्य से जुड़ी या फिर आपका भी पर्सनल एक इंटरेस्ट था?
नहीं, मेरा पर्सनल कोई इंटरेस्ट नहीं था।
ओके।
अ, मैं एक्चुअली वो क्या हुआ था, एक इंसिडेंट ऐसा हुआ था कि हम जब अ, मेरी शादी होके 3 साल हो गए थे।
जी।
3 साल होने के और वहाँ पे ना मतलब तहसीलदार करके वो काम कर रहे थे।
हम्म हम्म। जी जी।
तो उस वक्त अ, हिंगनी में ऐसा एक प्रॉब्लम हो गया था जिसके कारण वो वहाँ जा उनको वहाँ जाना पड़ा था।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
तो जो भी हमारा हलबा समाज बहुत बड़ा है सेलू में, सेलू वर्धा में, तो एक्चुअली लोग मतलब उनको एकदम क्राउड उनके पीछे ऐसा पूरा गोल हो गया था और लोगों ने डायरेक्ट बोला कि तुम्ही जर साहेबांना हात लावलं तर मग आम्ही उन मतलब जो बिजनेसमैन थे उनको डायरेक्ट बोला कि अगर तुमने साहब को हाथ लगाया तो हम आप लोगों को छोड़ेंगे नहीं करके।
जी जी। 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 अच्छा, ओके।
तो ऐसा हमला हो गया था। तो सोशली फिर वो, वो और ज़्यादा इंटरेस्टेड कि मेरे लिए मेरा समाज आ गया है करके।
जी। Very true, very true.
और हलबा समाज को कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह का बहुत प्रॉब्लम उस टाइम जा रहा था।
Yes, बहुत। जी।
तो उन्होंने सोचा कि अपन ये वाला, और उनकी स्टडी तो उतनी नहीं थी उस वक्त, पर उन्होंने बोला कि नहीं अपन अपने समाज के लिए कुछ करना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। वेरी ट्रू, बहुत सही है। और आप बहुत टाइम से अपने समाज के लिए कर रही हैं, हलबा समाज का प्रतिनिधित्व भी करती हैं। कई ऐसी महिलाएं हैं समाज में जो, अ, राजकीय कहें या सामाजिक हैं, किसी भी चीज़ से जुड़ी हुई नहीं हैं। आपको कहाँ से प्रेरणा मिली?
मुझे पराते साहब से ही प्रेरणा मिली।
जी जी।
एक्चुअली मतलब अ, जब अ, 2003 में मतलब एक्चुअली फिर उन्होंने पूरा मतलब स्टडी किया हलवा क्या है वगैरह, हलवा का स्टडी किया।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
फिर उन्होंने बोले कि नहीं अपन एक आंदोलन खड़ा करना चाहिए।
जी।
तो वो सामने आके ये सब नहीं कर पाए थे।
Very true. हम्म हम्म।
तो उन्होंने बोले कि ऐसा करना ना, तू आगे आ जा और मैं तुझे कुछ लोग दूंगा, तू उनके साथ काम कर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, हम्म। ओके।
और एज मैं उस वक्त तक तो हाउसवाइफ थी, पर घरों तक जाना, पॉम्पलेट्स लोगों को देना, लोगों से थोड़ा बात करना, पराते साहब की मीटिंग्स लगाना।
जी जी। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
एज एन वर्कर मैंने स्टार्ट किया ये।
अरे वाह!
मैं एक नेता करके कभी अब पहले आगे नहीं आई।
जी, जी।
एज एन वर्कर उन्होंने मुझे जो जो काम दिया मैं वो वो करती गई।
जी।
उनकी मीटिंग्स लगाना, उनकी मीटिंग्स अटेंड करना और उन्हीं he is like my guru, godfather.
हुँ, हुँ, हुँ। So true.
तो उन्होंने सब मुझे सिखाया और फिर धीरे धीरे लेडीज़ को जोड़ने के लिए जेंट्स कभी आगे नहीं आते और आते हैं तो फिर उनको किसी अलग नज़रिए से देखा जाता है। तो इसने बोले तेरे को लेडीज़ जोड़ना है तो लेडीज़ तक पहुंच।
जी। जी।
जिस वक्त मैं लेडीज़ को जोड़ने के लिए घर से बाहर निकली, मुझे बहुत सारा हैरेसमेंट वगैरह मेरे समाज के लोगों से हुआ।
हुँ, हुँ। ओके। हुँ, हुँ।
बोले मतलब दे वर लाइक कि बड़े साहब की बीवी है ना, इसको तो काम धंधे है नहीं घर पे, इसलिए घूमती रहती है और मोहल्ले की बाई लोगों को घुमाती रहती है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
तो ऐसा कुछ हाँ बोले आ गई, बोले ये बड़ी नेता है, बोले खुद को क्या समझती, मतलब हुआ।
अच्छा, ऐसी भी चीज़ें देखी आपने।
पर मैंने इन सब बातों से हार नहीं मानी, करती गई करती गई।
हार नहीं मानी।
फिर 2007 में साहब ने बोले कि अपन इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं और Election contest किया, उसके लिए बहुत मेहनत की मैंने और तब 10 लोगों को चुन के भी आ गए।
हुँ, हुँ। Very true. जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ।
फिर वैलिडिटी वैलिडिटी वगैरह नहीं थी तो फिर सब जन, और फिर उससे क्या हुआ, फिर कुछ लोग बीजेपी में चले गए, कुछ लोग घर पे बैठ गए।
हाँ। Very true.
मतलब मेरा संगठन जो था आदिम का, वो इलेक्शन के बाद थोड़ा कोलैप्स हो गया।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी।
मतलब सब लोग ऐसे छोड़ के चले गए थे क्योंकि कांग्रेस को भी हराया था और BJP को भी हराया था।
Very true. Very true.
तो बीजेपी के जो बड़े बड़े नेता हैं Nagpur के, उन्होंने मेरे लोगों को बुला लिया प्रलोभन दे के, तो वो सब चले गए और मैं फिर अकेली पड़ गई थी।
जी। अच्छ अच्छा। जी।
और फिर उसके बाद फिर मैं एक साल घर पे ही रही। फिर साहब बोले ऐसे घर में बैठ के कैसे कर चलेगा, फिर समाज को खड़ा कर।
जी।
मैं बोली यार इतनी मेहनत करने के बाद ये सब हो गया।
जी।
तो बोले नहीं फिर कर।
जी।
तो फिर मैं उठ के खड़ी हुई, फिर काम किया।
आपने बहुत सही कहा कि एक वक़्त आता है कि हम बहुत सी चीज़ों की वजह से डिमोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन हमें एक प्रेरणा मिलनी चाहिए फिर से उठ खड़ा होने के लिए ज जो हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है।
मैं
ये आपने कैसे किया? क्योंकि कहीं न कहीं एक वक़्त था जब आप इतनी डिमोटिवेट होके आप रुक गईं, फिर आपको शुरुआत करनी पड़ी।
अम, रुक गई थी। अ, वो एक्चुअली ऐसा है कि मेरे में भी एक ऐसा है कि मैं घर में बैठ के नहीं रह सकती।
जी, जी।
मैं जब साल भर घर में रही तो मुझे मतलब ऐसा लग रहा था कि मैं कुछ खो रही हूँ करके, मैं डिप्रेशन में जाने लग गई थी।
ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैं बोली नहीं ठीक है, अपन ऐसे करते Political का आगे देखेंगे, पर अपन सोशल फील्ड में जो है अपना समाज का को जो बेनिफिट मिलना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, उसके लिए अपन लड़ते।
एक्चुअली। एक्चुअली। राइट।
फिर खड़ी हुई और अपने आंदोलन वगैरह के पीछे मतलब लग गई।
जी, समाज पे जो आफ़त आन पड़ी थी, उसके लिए आपने काफ़ी आंदोलन किए। कैसे संघर्ष करने पड़े? क्योंकि कहीं न कहीं समाज के लिए भी हम जब कुछ करने जाते हैं, तो वहाँ से भी मोटिवेशन नहीं मिलता। जैसे आपने कहा कि लोगों ने आपको काफ़ी ऐसी बातें कही, काफ़ी अ, नेगेटिव वाइब्स क्रिएट करी, तो इस वक़्त भी आपने काफ़ी आंदोलन किए उनके लिए खड़ा होने के लिए, तो ये मोमेंट कैसा था?
हाँ।
एक्चुअली ना जब अ, मैं सेकंड टाइम जब उठी, मतलब फिर अपने आप को संभाल के जब घर के बाहर निकली, तो लोग मुझे बोलते थे, तो एक कहावत है, कुत्ते भौंके हज़ार हाथी चले बाजार।
हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ। Very true.
तो बस मैं मैं मतलब इतना था और मैंने उस वक्त ना बाबा साहब को पढ़ती थी।
अच्छा।
तो बाबा साहब को जब पढ़ती थी तो मेरा जो मोटिवेशन हुआ वो बाबा साहब से हुआ।
हुँ।
बाबा साहब की किताबें पढ़ना और फिर महात्मा ज्योतिबा फुले पढ़ना, सावित्रीबाई फुले पढ़ना, मैंने जो एक साल जो मैं घर में बिताया था, मैंने सिर्फ वो पढ़ना शुरू किया।
Very true. जी। हुँ, हुँ। ये सारी रीडिंग करके।
तो मैंने बोली नहीं, अपने को उठ के फिर खड़ा होना पड़ेगा। जब बाबा साहब ने इतना संघर्ष किया फिर भी लोगों ने उनको बोल बोला तो अपन तो उनके सामने कुछ भी नहीं है।
जी।
इसलिए बाबा साहब ने जो मोटिवेट किया, उनके जो विचार थे, उनसे मोटिवेशन लेके मैं फिर आगे बढ़ी थी।
एक इंस्पिरेशन मिलता गया आपको।
हम्म।
सरकारियाँ नौ सरकारी नौकरियाँ जाती गई समाज की, इसके लिए आप कूद पड़ी, तो क्या वजह थी आपके कूद पड़ने की और आपका संघर्ष और आंदोलन करने की?
हम्म। एक्चुअली कास्ट सर्टिफिकेट कांग्रेस के वक्त भी कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह नहीं मिलती थी।
हुँ, हुँ।
अ, पर मतलब उनको नौकरी से नहीं निकालना वगैरह ऐसा कुछ नहीं था।
हुँ, हुँ। ओके।
अ, पर जब बीजेपी सरकार आई तो एक्चुअली तब मैं किसी पार्टी में नहीं थी, मैं अपना आदिम का ही काम करती थी।
जी। हाँ, हाँ।
अ, तो न नितिन गडकरी साहब से मेरी मीटिंग हुई, तो उनका डायरेक्ट उन्होंने मुझे बोला कि अ, बघा नंदाताई, अ, तुमच्या समाजाला मैं आपके समाज को न्याय दूंगा।
जी। हुँ, हुँ। अच्छा।
अगर मैं चुन के आता हूँ विधान लोकसभा में तो मैं आप तुम्हारे समाज को न्याय दूंगा।
जी, जी, जी।
तो मैं बोली ठीक है। तो बोले इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो मैं बोली ठीक है। मैंने मतलब लोगों ने मुझे बोला कि आदिम चलाती है, बीजेपी का काम कर रही है, मैंने इन बातों को बिल्कुल ध्यान नहीं दिया।
हुँ, हुँ। जी।
मैं उनका काम कर रही और मैंने लोगों से ये भी कहा कि अपने को एक बड़ा झाड़ चाहिए जिसका हाथ पकड़ के अपन सामने जाए।
Very true, very true.
तो गडकरी साहब पे मुझे पूरा विश्वास है और वो करेंगे, उनमें उतनी कैलिबर है, उतनी कैपेबिलिटी है, वो ही can do anything.
हुँ, हुँ। Actually, yes.
वो मतलब एक मेरे मेरे में मेरा एक विश्वास था कि वो कुछ भी कर सकते हैं।
सपोर्टिंग नेचर भी है। जी, जी।
हाँ, तो मैंने भले ही लोगों का विरोध था पर मैंने मैं कूद पड़ी उनके लिए और मैंने बहुत मेहनत की और उनको पता भी है कि मैंने उनके लिए बहुत मेहनत की करके वो चुन के आए।
हुँ। जी। Very true. जी।
वो चुन के आने के बाद मैं उनके घर पे गई, दिल्ली गई, मुंबई गई, साहब के साथ जाती थी, चलो अपन जाएंगे, ये कागज़ लेके आओ, वो कागज़ लेके आओ, वो करेंगे, वो करेंगे।
हुँ। हुँ।
मतलब इतना मैं पाँच साल मैं उनके पीछे भागी एक्चुअली कि साहब करून द्या।
हुँ, हुँ।
पर मैंने देखी कि राजकारणी राजकारणी ही होते हैं, Political लोग कभी सोशल नहीं हो सकते।
एक्चुअली एक्चुअली हुँ।
वो अपने खुद मतलब अपने आप को बड़ा करने के लिए वो सबका इस्तेमाल करते हैं ना। I was used by him, ऐसे मुझे आ गया।
actually ल हाँ।
और फिर मैंने पाँच साल जब मैंने पानी भरा तो मैंने छोड़ दिया।
हुँ, हुँ।
मैं बोली नहीं, अपने।
आपने अपने दम पर कहीं न कहीं आदिम से मनपा चुनाव में भी सीटें चुनकर लाई।
हाँ।
क्या आप कह सकते हैं कि ये आपके राजकीय संघर्ष की शुरुआत थी? कैसे मुनासिब हुआ ये सारी चीज़ें?
हाँ। मैंने कहा ना, पराते साहब का मतलब ये था कि अपन अपने समाज को एकजुट करेंगे।
जी।
उस वक्त पूरा समाज एक तो कांग्रेसी था या फिर बीजेपी का।
हुँ। हुँ।
तो जब मैं मुझे समाज को एकजुट करना था उस वक्त मुझे बहुत बड़ी मुश्किलें आई।
अच्छा।
और, और पराते साहब सुबह सात बजे, हम सात साढ़े सात को उठते थे, उनके साथ मोस्टली समाज नहीं जुड़ा था, जो एम्प्लॉयज़ थे, जो सर्विस पे थे, वो लोग उनसे जुड़े, क्योंकि वो संविधान की बात करते थे, वो कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल बेनिफिट्स की बात करते थे।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी। Very true. जी। जी, जी।
उसको लेके उन्होंने एक बड़ा ग्रुप जमाया जो एम्प्लॉयज़ का था, और उनको एक ताकत मिली एम्प्लॉयज़ से, और उसके माध्यम से वो आगे बढ़े और उनके साथ मैं भी आगे बढ़ी।
जी, जी। जी, जी। कहीं न कहीं अब आपने कांग्रेस का दामन थामा है, इसके पीछे की वजह तो ज़रूर जानना चाहूँगी।
हाँ। हाँ, मैंने आपसे कहा ना कि जब मैं मतलब जब नितिन गडकरी साहब ने मुझे जो आश्वासन दिया वो पूरा नहीं किया, तो मैं कहीं तो हार गई थी। मैंने बोली नहीं, अभी कैसा हो गया कि ये लोग Political लोग ही अपनी मदद नहीं करेंगे, और बीजेपी की जो मेंटेलिटी है वो मतलब रिजर्वेशन के खिलाफ है।
Very true. हुँ, हुँ।
तो मैंने सोचा कि नहीं, जो रिजर्वेशन के खिलाफ बात करता है उनकी विचारधारा जो है वो बिल्कुल मतलब बाबा साहब का अंबेडकर की विचारधारा से बिल्कुल अपोजिट जाती है।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो फिर मैं बोली अपने को अगर मैंने वही बोली, मैं रास्ते पे आंदोलन की, मैंने सत्रह अठारह साल रास्ते पे आंदोलन किया, पर बाबा साहब का एक कहना है की सत्तेची चावी आपल्या हातात घ्या आणि तुम्ही त्या विधानसभामध्ये आपला अधिकार मागा जिथून ते न्याय मिळते।
हुँ, हुँ। हाँ।
वो एक सेंटेंस मुझे बहुत अच्छे से याद है उनका। तो मैं बोली अपन सत्य अपन तो लड़ रहे सत्रह अठारह साल से रास्ते पे, पर कोई अपने को मदद नहीं कर रहा है, तो अपन किसे मतलब एक ऐसा सपोर्ट ले, Political सपोर्ट जो अपना जो अप, जहाँ अपन अपनी बात रख सके, अपने खुद के लिए लड़ सके, अपने समाज के लिए लड़ सके।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ।
तो कांग्रेस से बेहतर ये मुझे कहीं नहीं मिला।
Very true.
बोली अपन अपनी बात कांग्रेस में बहुत अच्छी तरह रख सकेंगे।
जी।
फिर उसके बाद मैं राहुल गांधी जी से मिलना चाहती थी, तो मैंने कांग्रेस के कुछ लोगों से बात की, विकास भैया से भी बात की, तो फिर एक लिंक मिली मुझे मुकुल वासनिक साहब की, तो मैं उनसे जाके दिल्ली में मिली वासनिक साहब से, और उनको बोली कि सर हे असं असं माझे आंदोलन आहेत आणि मला मा, मला काँग्रेसमध्ये यायचं आहे, पण माझे हे जे प्रश्न, मेरे जो क्वेश्चंस है, ये जो हमारे समाज पे जो अन्याय हो रहा है वो अन्याय दूर हो।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
तो बोले ऐसा कर, तू आ जा और खुद लड़ इसमें आके।
Very true. हुँ, हुँ। ओके।
तो मुझे उन, उनके साथ जब मैंने बातें की और उन्होंने सब मेरा काम वगैरह देखे तो वो बहुत मतलब इम्प्रेस हुए, बोले नहीं ऐसे लोग हमारे कांग्रेस के लिए चाहिए जो संघर्षशील हो।
हुँ, हुँ। ज़रूरी है।
और फिर उन्होंने मुझे बोले कि अब मैं आपकी मीटिंग करवा देता हूँ और राहुल जी से, और अपन राहुल जी से बात करके फिर तुम प्रवेश ले लेना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो राहुल जी से ही मेरी मुलाकात हुई, कम से कम बीस पच्चीस बीस मिनट का उन्होंने मुझे टाइम दिया था, हम जब बात किए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
और उसके बाद मैंने कांग्रेस में प्रवेश किया।
जी, कहीं न कहीं अ, नंदा ताई कांग्रेस की जब बात आती है तो इंदिरा गांधी हो गई या फिर प्रियंका गांधी हो गई, सोनिया गांधी, इन अ, सशक्त महिलाओं के नाम ज़हन में आते हैं। क्या आप भी इन्हें देखकर कांग्रेस में शामिल हुई हैं?
हम्म।
आप किससे इंस्पायर हुई?
मैं इंदिरा जी से इंस्पायर होकर कांग्रेस में ज्वाइन किया।
हुँ, हुँ।
वैसे भी उनकी जो विचारधारा है कांग्रेस की, वो भी बहुत मोटिवेटिव, मतलब उनका मतलब डिस्क्रिमिनेशन करना से ऐसा मतलब पूरा जो कॉन्स्टिट्यूशनल अपने राइट्स है उनको लेके वो चलते हैं, जो बीजेपी नहीं चलती।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मतलब अगर मुझे मेरी बात मान रखनी है तो I have whole right कि मैं उनके सामने अपनी बात रखूं, भले ही वो मेरा काम हो ना हो, पर मेरी बात रखने की राइट्स मुझे कांग्रेस में है, जो बीजेपी में मुझे नहीं है, किसी को भी नहीं है।
ओके। हुँ, हुँ। ओके। हुँ, हुँ। राइट। अच्छा।
अभी मैं देख रही हूँ हमारा समाज का है विकास कुंभारे भैया, जो तीन टर्म आमदार रहा, पर आज भी वो अपना मुंह समाज के लिए खोल ही नहीं पाता है, क्योंकि उसको अगर गडकरी साहब बोलते बैठ तो उसको बैठना पड़ता है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
तो कैसा है, मतलब हम अगर समाज की बात करते हैं तो बीजेपी नहीं सुनती, पर अगर मैं समाज की बात करूं तो कांग्रेस ज़रूर सुनेगी।
हुँ, हुँ। ओके।
उसका मतलब मुझे इतना भरोसा है, क्योंकि उनकी थिंकिंग, उनकी मेंटेलिटी, उनकी विचारधारा ही वो है कि सबका सुनो और जो है वो कर, करो करके।
हुँ, हुँ।
आज नहीं तो भी देखो कांग्रेस आज कांग्रेस में ऐसा नहीं कह सकते कांग्रेस बहुत पीछे है।
जी। हुँ, हुँ।
कांग्रेस आज भी मेहनत करी है, आपने देखा प्रियंका गांधी मेहनत कर रही है, राहुल जी मेहनत कर रहे हैं और बोलते हैं।
हुँ, हुँ।
तो एक अधिकार जो बोलने का है, पार्टी में जो बोलना चाहिए, संघर्षशील संघर्ष करने का जो अधिकार है, वो कांग्रेस में, बीजेपी में नहीं है।
हुँ, हुँ। यस। जी। समाज पे एक आफ़त आन पड़ी, सरकारी नौकरियाँ छूटती गई, तो आप इसका दोष किसे देती हैं? क्या आप कहेंगी कि समाज से जो चुनकर लोग आए उन्होंने कोई काम नहीं किया?
इसका दोष मैं दूंगी एक तो Political लोगों को भी दूंगी और एक थोड़ा समाज को भी दूंगी, क्योंकि एक्चुअली क्या हुआ था कि हमारा समाज गरीब है और मतलब उनका विनकरी का व्यवसाय था, विनकरी का व्यवसाय था, अपना काम करना और अपना खाना पीना रहना, मतलब अपने मतलब अपने लाइफ में बहुत खुश थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बाबा साहब ने जो कॉन्स्टिट्यूशनल हमको बेनिफिट दिया, कास्ट सर्टिफिकेट का जो अधिकार दिया, उसके बारे में जो जागृति समाज के नेता को करना था समाज में, वो लोग कर नहीं पाए उस वक्त।
हुँ, हुँ। ओके। हुँ, हुँ।
तो हो सकता है उनके पास नॉलेज नहीं होगा इसलिए वो कर नहीं पाए।
हुँ, हुँ।
एक्चुअली जो आंदोलन चला हमारा हलबा समाज का, वो आंदोलन तो मैंने जहाँ से देखा है तो मैंने पराते साहब को देखा है, मैंने प्रकाश निमजे भाऊ को देखा है, ओम प्रकाश पाठराबे, ऐसे कुछ लोग हैं समाज के जो जिन्होंने आंदोलन वो बड़ा किया और वो मतलब उस वक्त, क्योंकि हम, हमें कहा जाता है कि हम हिंदू हैं।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
अब हिंदू में ऐसा होता है कि अगर अपन हिंदू है तो जो, जो हमारा व्यवसाय होता है, जो हमारा धंधा होता है, उस पर वो जाति में ये करते हैं।
जी।
जैसा अगर लोहार है, वो लोहे का काम करता है तो उसको लोहार कहते हैं।
जी। हुँ, वेरी ट्रू।
जो सोनार है, जो सोने का काम करता है उसको सोनार कहते हैं।
सुना।
वैसे हम लोगों ने विनकरी का काम किया, मतलब पातल हम लोग साड़ी बनाते थे, विनकरी का काम किया, तो इसलिए विनकरी का काम करने वाले को हिंदू में कोष्टी कहते हैं।
हुँ। हाँ, हाँ। जी। हुँ।
इसलिए हिंदू में कोष्टी कहते हैं और हम हम समझते थे कि हम हिंदू हैं, तो वो हम विनकरी का धंधा करते थे, इसलिए हम कोष्टी हो गए।
हुँ। हुँ।
पर हमारी जो बोली भाषा है, मातृभाषा है, वो हल्बी है।
हुँ। हल्की है।
हमारा जो क्या बोलते हैं, जो भगवान है, हम मतलब गणपति जी को हिंदू लोग मानते हैं, और देवी को हिंदू लोग मानते हैं, पर हमारी जो कुल दैवत है वो दंतेश्वरी है।
हुँ। हुँ। जी।
और हमारा जो क्या बोलते हैं, भगवान है, बड़ा देव जिसको बोलते हैं, वो जो पचमढ़ी में महादेव के लिए जाते हैं लोग, वो मतलब एक पहाड़ की पूजा करते हैं।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
हम निसर्ग पूजक है और हिंदू जो है वो मूर्ति पूजक है।
Very true. Very true. Very true.
तो उतना नॉलेज लोगों को नहीं था कि हम हिंदू है कि हम आदिवासी है।
नहीं था।
पर अभी लोगों, सब लोगों के साथ मिलके रहना है तो वो गणपति में रख रहा है तो चलो अपन भी गणपति रख लेते हैं, तो इससे हमारा हिंदूकरण हो गया।
अच्छा। वेरी
और अब हिंदूकरण होने के कारण सरकार ये कहती है कि आप हिंदू है तो आप आदिवासी नहीं है।
हुँ। जी।
जब आप आदिवासी हिंदू है, आदिवासी नहीं है, तो फिर आपको जाति के दाखिले मतलब कास्ट सर्टिफिकेट्स आपको कैसे मिलेगी।
हुँ, हुँ। अच्छा, सही है।
इसलिए वो जो चल रहा है वो आ, मतलब 1980 नियर अबाउट, हाँ 1980 से बिल्कुल कास्ट सर्टिफिकेट मिलना बंद हो गया।
हुँ, हुँ।
फिर धीरे धीरे कभी मिलती गई, फिर नहीं मिलती गई। वैलिडिटी तो बिल्कुल अभी भी नहीं मिल रही है।
हुँ, हुँ।
एक जो संघर्ष है बहुत सालों से हम लड़ रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है, एक आशा है कि कांग्रेस के राज में वो हमारा संघर्ष खत्म होगा और कांग्रेस हमें हलवा समाज को न्याय देंगी।
बस मैं वही कह रही थी कि संघर्ष जो है लगातार जारी है। क्या लगता है कि इस पर जीत हासिल हो पाएगी और कब? एक आपकी स्टडी क्या कहती है?
अ, मेरी स्टडी ये कहती है कि जहाँ पे एकजुटता है वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व होता है।
हुँ। हुँ।
अगर मेरा हलवा समाज पॉलिटिकली ना होकर, ठीक है मैं कांग्रेस हूँ, कोई बीजेपी है, पर जब हलवा समाज की बात आती है, जब अधिकारों की बात आती है, तो हलवा समाज एकजुट होकर अगर खड़ा हो जाए तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
क्योंकि राजकारण कैसा है, राजकारण समाजकारण दोनों एक साथ चलते हैं, दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं। पर समाजकारण से अगर अपन, मैं जैसे समाजकारण से राजकारण में आई हूँ, तो जो हमारा इशू है उसको Political ना करते हुए सोशल फील्ड से अपन आगे लेके गए।
हुँ।
और जो अगर हम अपने नेताओं को बताने में सक्षम हो, मतलब नेताओं ने, गडकरी साहब को पता नहीं है हम हलवा है, ऐसी बात नहीं है, सबको पता है कि हम हलवा है, हमको अधिकार मिलने चाहिए, पर हमारे समाज पे इसी मुद्दे पे राजकारण हो रहा है, इसलिए हमको आज भी वो बेनिफिट्स नहीं मिल रहे।
एक्चुअली। हुँ, अच्छा। जी।
पर अगर कल हम कल अगर हम संघर्ष की भूमिका में आते हैं और हमारे चार आठ दस आमदार चुन के जाते हैं, तो कम से कम वहाँ पे हम अपनी बात रखेंगे।
हुँ, हुँ।
आज हमारे विधानसभा में या लोकसभा में बात रखने के लिए हमारे पास नेता नहीं है, ना गडकरी साहब हमारी बात रख रहे हैं, ना देवेंद्र फडणवीस साहब ने हमारी बात, मुख्यमंत्री थे Nagpur के, उनको पता है हलवा समाज का क्या है और हलवा समाज के साथ तो रह चुके हैं वो।
जी। हुँ।
तो एक मतलब आशा थी कि जब बीजेपी की सरकार जब Nagpur मतलब महाराष्ट्र में बनी तो एक आशा थी कि हलवा समाज का काम अभी हो जाएगा, पर मतलब बीजेपी ने बिल्कुल मतलब हमारे समाज को बिल्कुल न्याय नहीं दिया।
जी।
तो कांग्रेस के पास, कांग्रेस न्याय देंगी इसका पूरा मतलब एक विश्वास है। और मेरी बात लोग मतलब अगर मैं नाना भाऊ तक भी हम पहुंच रहे हैं,
हुँ, हुँ।
केदार साहब तक पहुंच रहे हैं, वासनिक साहब को भी पता है हमारे सबको, तो अगर एक सोशली हम अगर स्ट्रांग हो गए तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। वहीं तो दिक्कत है ताई कि जहाँ मुद्दों पे सामाजिक तरीके से अ, सॉल्यूशन निकालने की बात होती है, वहीं राजनीति हो जाती है और इसीलिए राजनीति को दलदल कहा जाता है। <laughs> मैं यही कहूँगी are we lacking some uh, something कि कहीं न कहीं हम कुछ लैक कर रहे हैं इन सारी चीज़ों पे। अगर हम पॉलिटिक्स होल एंड सोल बात करें, तो क्या हम लैक कर रहे हैं और किन मुद्दों पे फोकस करने की ज़रूरत है?
एक्चुअली जो स्टडीज़ हलवा समाज पे नेताओं को नहीं है, वो स्टडीज़ उन्होंने करनी चाहिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में बेनिफिट्स मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स दिए हैं सभी जाति को, सिर्फ हलवा पे अन्याय नहीं हो रहा है, हो धनगर पे अन्याय हो रहा है, आ, क्या बोलते तो गोवारी पे अन्याय हो रहा है, आ, तुम्हारा वंजारी समाज जो है उन सब मतलब नियर अबाउट बहुत सारे आदिवासी समाज है जिन पे अन्याय हो रहा है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। Very true. एक्चुअली हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। Very true.
तो सिर्फ हलवा अकेला साथ में ना आकर बाकी जो अन्यायग्रस्त आदिवासी है अगर वो सब मिलके आ जाते हैं तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
जी। हुँ, हुँ। जी, कहीं न कहीं अब मध्य Nagpur विधानसभा के लिए आने वाले दिनों में कहते हैं कि अ, कांग्रेस की तरफ से आपका चेहरा सामने आ सकता है चुनावी सीट के लिए। तो अगर आता है और अगर आपको मिलती हैं, तो फिर आप चुनावी मैदान में उतरने के लिए तैयार हैं?
हम्म। जी हाँ।
<laughs> क्या योजनाएँ रहेंगी ताई आपकी?
एक्चुअली मेरे जो मध्य का जो एरिया है उसमें सिर्फ हलवा समाज नहीं है, उसमें क्या बहुत समाज, मुस्लिम समाज है, ओबीसी समाज है अपना, और ऐसी समाज है, सब पूरे समाज, मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि पूरे लोग मध्य में है।
हुँ। हुँ। जी। जी। हुँ।
तो उनका मतलब जो भी काम उनके हो, मतलब अभी जो अभी तक मैंने जो सोशली किया है तो वो ही काम जो मेरा काम है, ऐसा नहीं करूँगी कि जो अगर मैं मतलब अभी पॉलिटिक्स में आ गई हूँ तो मैं राजकीय ही बात करूँगी, राजकीय बात नहीं करूँगी।
जी। जी।
जो भी मेरा सोशल है, आज भी मेरा एक वर्चस्व है, मैं कांग्रेस में जो घूमती हूँ तो मैं हर एक सिर्फ हलवा समाज लेके नहीं चलती हूँ, मैं सब समाज लेके चलती हूँ, उनके जो प्रॉब्लम्स है वो हैंडल करती हूँ और ऐसे ही करती रहूँगी।
जी। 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 जी।
और लोगों में एक है कि नंदाताई आप मतलब कर सकते हो, क्योंकि मेरा काम जो है मतलब मैं सिर्फ मतलब आमदार की चाहिए इसलिए मैं कांग्रेस में नहीं आई हूँ।
जी।
मुझे कांग्रेस तो मजबूत है, उनकी कांग्रेस की विचारधारा मैं लोगों तक जाके पहुँच, आज इतना बड़ा मुझे पोस्ट दिया है, मैं शुक्रिया अदा करती हूँ कांग्रेस का कि इतने बड़े पोस्ट पे मुझे रखा है।
जी।
पर मैं आज भी उस पोस्ट पे मतलब मेंटली मैं उसी ग्राउंड पे चलती हूँ, उसी लोगों से मिलती हूँ जो मैं सत्रह साल से मिलती आई हूँ, तो मैं उसी तरह काम करूँगी।
हुँ, हुँ। जी, जी।
अगर लोगों को लगता है कि नहीं नंदाताई कर सकती है और लोगों ने अगर मुझे साथ दिया तो मैं टिकट भी लेके आऊँगी और चुन के भी आऊँगी।
जी। जी, ये हम बिल्कुल आशा करते हैं कि आप चुन के भी आएँ, जीत भी जाएँ और आप समाज के लिए कार्य करें। अ, उन महिलाओं से क्या कहेंगी ताई आप कि कहीं न कहीं वो सामाजिक और राजकीय स्तर ढूँढ रही हैं और अब भी पीछे हैं, तो उन महिलाओं का आप क्या कहेंगी हमारे दर्शकों कैमरे के थ्रू?
हम्म। अ, मैं महिलाओं को करूँ, प्रियंका का एक बहुत अच्छा स्लोगन है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ।
हुँ, हुँ। वेरी
वो स्लोगन जो उन्होंने बनाया है वो दिखाता है कि सावित्रीबाई फुले सामने आती है, जीजाऊ माता सामने आती है, इंदिरा जी सामने आती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मतलब हम जो है हम कोमल है पर हम कमज़ोर नहीं है।
हुँ, हुँ। जी।
अगर हमने ठान लिया कि हम कर सकते हैं तो हम कर सकते हैं। एक छोटा सा मतलब एक महात्मा ज्योतिबा फुले ने कहा, फुले जी ने कहा है कि सृष्टि निर्मितीच्या अनुसार
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
निसर्ग जो है मतलब नेचर जो है उसकी निर्मित जो हुई है वो स्त्री से हुई है, तो वो कभी छोटी हो ही नहीं सकती, वो बहुत बड़ी है।
हाँ। जी। जी। जी।
अपन महादेव को भी बोल देखते हैं, महादेव पार्वती को, तो उस, उसको भी अर्धनारीश्वर कहा जाता है।
जी।
मतलब शिव है तो शक्ति है, विष्णु है तो लक्ष्मी है, लक्ष्मी है तो विष्णु है, सरस्वती है तो ब्रह्मा है।
वेरी ट्रू। जी। जी।
जब तक हम सक्षम होके आगे नहीं, हम सक्षम हैं।
जी।
बस मुझे एक ऐसा लगता है कि घर का जो एक सदस्य होता है वो फिर पापा हो या फिर भाई हो या पति हो, अगर उसने थोड़ा सा सपोर्ट उस लड़की को कर दिया, अपनी बीवी को कर दिया, अपनी बहन को कर दिया, अपनी माँ को कर दिया, तो उसे कोई जग की इस दुनिया की कोई ताकत उसे हरा नहीं सकती।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। Very true. Very true. नंदाताई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थी महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी की महासचिव नंदाताई पराते। तो जैसे कि नंदाताई ने कहा कि शुरुआती दिनों में उन्हें भी काफ़ी चीज़ों को टैकल करना पड़ा और महिलाएं जो हैं बहुत अ, कंधे से कंधा मिलाकर काम तो कर रही हैं, लेकिन अब भी एक तबका है जो आगे आना चाहती है, वो नहीं आ पा रही हैं, शायद कहीं ना कहीं सपोर्ट लैक कर रहा है। तो मैं यही कहूँगी आपके आसपास की हर महिला को सपोर्ट करें, बस उतना काफ़ी है, बाकी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। महिलाएं खुद ही देखिएगा कि कलरफुल तरीके से आगे आके निखरेंगी। तो बस आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और शख्सियत के साथ, तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।